हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस YouTube channel RM technical computer में। आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं बिना नाम और बिना आइकन के फोल्डर कैसे बनाएं। तो हमने पिछले वीडियो में फोल्डर बनाना बताया था, अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए हैं, जाकर वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। एक नया फोल्डर कीबोर्ड के माध्यम से कैसे तैयार कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि नया फोल्डर बिना नाम और बिना आइकन के कैसे बनाएं। तो नया फोल्डर बनाने के लिए सबसे पहले खाली स्थान पर राइट क्लिक करना होगा और न्यू वाले ऑप्शन पर जाना होगा और न्यू वाले ऑप्शन पर जाने के बाद फोल्डर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो एक नया फोल्डर बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ से इस फोल्डर का कोई भी नाम दे सकते हैं, जैसे भी हमने फोल्डर का नाम दे दिया और यहाँ से इंटर कर दिया। और इंटर करने के बाद हम इस फोल्डर का नाम अगर गायब करना चाहते हैं तो हम एक ऐसा कोड बताने वाले हैं जिसके ज़रिए इस फोल्डर का नाम हाइड हो जाएगा। तो फोल्डर का नाम गायब करने के लिए उस फोल्डर पर राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद रीनेम वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे और रीनेम वाले ऑप्शन पर जाने के बाद हम इस नाम को डिलीट कर देंगे। और डिलीट करने के बाद एक कोड यूज़ करेंगे अल्ट के साथ 0160, यानी अल्ट के साथ 0160 करके जैसे ही इंटर करेंगे उस फोल्डर का नाम गायब हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं फोल्डर का नाम गायब हो चुका है। अगर आप फोल्डर के आइकन को भी गायब करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं, तो उस फोल्डर के आइकन पर राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद चले जाएंगे सबसे लास्ट वाले ऑप्शन प्रॉपर्टीज़ पर, और प्रॉपर्टीज़ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको प्रॉपर्टीज़ की विंडो खुलकर सामने आ जाएगी। तो यहाँ पर सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पर जाना है कस्टमाइज, और कस्टमाइज पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर से सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पर जाना है चेंज आइकन्स। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, चेंज आइकन पर क्लिक करने के बाद आप अपने फोल्डर का कोई भी आइकन दे सकते हैं, लेकिन हमको बिना आइकन वाला फोल्डर बनाना है। तो यहाँ से हम राइट जा सकते हैं, थोड़ा राइट जाएंगे और राइट जाने के बाद आपको एक ऐसी लोकेशन दिखेगी जहाँ पर कुछ भी नहीं दिखाई देगा और यहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे वो सेलेक्ट हो जाएगा। और सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे और ओके के बाद आप अप्लाई करके देख सकते हैं आपका फोल्डर यहाँ से गायब हो चुका है। यहाँ से कोई भी समझ नहीं पाएगा यहाँ पर फोल्डर आपका कहाँ गया। जबकि अगर आप जानना चाहते हैं तो माउस पॉइंटर ले जा करके वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका वहाँ फोल्डर दिखाई देगा। यानी कि यहाँ पर अगर कोई भी फाइल या फोल्डर रखना चाहते हैं तो इसके अंदर ओपन करके हम रख सकते हैं, यानी इस फोल्डर का कोई भी नाम नहीं है। तो इस तरीके से हमने इस वीडियो में बताया कोई भी फोल्डर का नाम और आइकन कैसे गायब करें।
तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।